आज की इस फीडियो में हम बहुत ही पैरा सा डॉर्मेट डिसाइन बनाने वा रहे हैं तो इसे बनाने के लिए हम ये तीन कलर का यूज कर रहे हैं ब्लैक, रेड और यलो जो भी कलर आपको पसंद हो उसका आप यूज कर सकते हैं सबसे पहले हम सलाई में फंदे डाल लेते हैं तो इस दोलमेट हम आपको 29 फंदों से बना कर दिखाएंगे तो सबसे पहले ब्लैक धागे से हम इसमें 28 फंदे डाल लेते हैं सलाई में इस तरह से सलाई में फंदे डालने हैं दागे को इस तरह से पर पकड़ेंगे। और इस तरह से हम इस पर फन्दे डालेंगी को साथ 2 फन्दे डाले ladder यह हमने 3 फंदे डाल लिए हैं तो इसी तरह से हम ब्लाक धागे से 28 फंदे डाल लेते हैं यह हमने सलाई में ब्लैक धागे से 28 फंदे डाल लिए हैं अब एक फंदा हम रेड धागे से डालेंगे तो इस तरह से हम इस पर स्लिक नॉट बना लेते हैं और इसे सलाई में बांद लेते हैं तो यह हमने red धागे से 1 फंदा डाल लिया है, तो टोटल हमारे पास 29 फंदे हो गए हैं, अब यहां से हम बुनना बढ़तक करेंगे, तो यहां पर हमें 1 फंदा बढ़ाना है, तो रेड धागे का 1 फंदा बढ़ांगे, रेड धागे को हम इस तरह से सलाई पर घुमा कर लाएंगे और ये रेड फंदा हम बुन लेंगे जिसे के हमारा एक फंदा बढ़ जाएगा तो ये हमने एक फंदे से दो फंदे बना लिए हैं अब यहां से ब्लैक एक फंदा भी हम रेड से बना लेते हैं तो यहां पर हमारे पास Red Color के 3 फंदे हो गए हैं, अब यहां से हम Black धागे से बुनेंगे, इसी तरह से हम Black धागे से ये Black फंदे बुन लेते हैं और आखी में हम दो फंदे बिना बुनें छोड़ेंगे, अगर आप Dolmit बड़ा बनाना चाहते हैं, तो इसी तरह से आप सलाई मे इसी तरह से तो बड़ी सैस में महीं डालने वाले हैं। जो दिखने में बहुत ही सुन्दर लगेगी डॉर्मेट से रिलेटेड आपकी कोईविक्यूशन्स और डाउट्स हूँ तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं तो यह हमने यहां तक ब्लैक फंदे बुन लिए हैं और यह दो फंदे हम बिना बुने छोड़ देंगे यहां पर इसे सलाई को पलट लेंगे दागे को दोनों सलाई के बीच से आगे की तरफ कर लेंगे और अब इस साइड से जिस कलर के फंदे हैं उसी दागे से हम बुन लेते हैं तो पहले हम ये ब्लैक फंदे ब्लैक धागे से बुन लेते हैं। ये टोलमेट का सीधा वाला साइड बनेगा तो इस साइड से हम हमेशा इसी तरह से बुनेंगे। जिस कलर के फंदे होंगे उसी धागे से हमें बुनना है। यह हमने ब्लैक फंदे यहां तक बुन लिए हैं अब हम ब्लैक धागे को सलाई से पीछे की तरफ कर देंगे और रेड धागे को आगे की तरफ कर लेंगे और अब यहां से यह रेड फंदे तीन फंदे हम रेड धागे से बुन लेते हैं यह हमने रेट फंदे भी बुन लिये हैं अब यहां से हम फिर से बुनना स्टार्ट करेंगे तो यहां से फिर से हम रेट धागे से एक फंदा बढ़ाएंगे धागे को इस तरह से सलाई पर गुमा कर लाएंगे और यह वाला फंदा हम बुन लेंगे तो यह हमने फिर से एक फंदे से दो फंदे बना लिए हैं अब यहां से ये रेड फंदे हम रेड धागे से बुन लेते हैं और इस बार ब्लैक कलर का ये वाला फंदा हम रेड धागे से बुन लेते हैं हर बार हम ब्लैक कलर का एक एक फंदा हम रैड से बुनते जाएंगे तो एक फंदा हमने बुन लिया है अब यहां से हम ब्लैक दागे से बुनेंगे पहले हमने यहां पर यह दो फंदे बिना बुने छोड़ेते इस बार हम यह दो फंदे बिना बुने छोड़ देंगे इसे सलाई को पलट लेते हैं दागे को आगे की तरफ करेंगे और इस साइड से जिस कलर के फंदे हैं उसी दागे से बुन लेते हैं तो यहां तक हम ने इस सारे फंदे बुन लिये हैं अब यहां से हम फिर से बुनना स्टार्ट करें फिर से रेड दागे से एक फंदा बढ़ाएंगे यहां से ब्लैक एक फंदा हम रेड से बुनेंगे और इस सैड हम फिर से 2 फंदे बिना बुने छोड़ देंगे इसी तरह से हमें बुनते जाना है देखे हमने इसे यहां तक बुन लिया है और यहां पर यह हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, दो-दो फंदे हमने 6 बार चोड़ दे हैं अटाइच करेंगे इससे यह हमने सलाई पर घुमा की लाए यलो धागे को और रेड फंदा हमने बुन लिया यलो धागे से तो यहाँ पर हमने एक फंदा बढ़ा लिया है यलो धागे से यह हमने तीम फंदे बना लिया है यलो से एक फंदा और हम यलो से बनाएंगे तो यहां पर हमने यलो दागे से चार फंदे बना लिये हैं अब यहां से हम फिर से रैड से बुनेंगे अब यह रैड फंदे हम रैड दागे से ही बुन लेते हैं और इस बार ब्लैक कलर का एक फंदा और हम रैड से बुन लेंगे अब रैड को दबा लेते हैं यहां पर और यहां से हम ब्लैक दागे से बुनेंगे और हर बार की तरह यह दो फंदे हम इस साइड बिना बुने छोड़ देंगे यह से सलाई को पलट लेते हैं धागे को दोनों सलाई की भी से आगे की तरफ कर लेते हैं और इस साइड से जिस कलर के फंदे हैं उसी दागे से हम बुन लेते हैं हम पहले हम प्ल्साट कि अब बन लेते हैं आ यह हमने ब्लायक फंदे बुन लिए अब पिछे की तरफ कर देंगे और फिरी को आगे की तरफ कर लेंगे अब, रेड दागे से हम ए, रेड फंदे बुन लेते हैं हाद रेड फंदे हम ए अब रेड दागे को पीछे की तरफ करेंगे और यलो को आगे की तरफ करेंगे अब यहां से यह यलो कलर के चार फंदे हम यलो धागे से बुन लेते हैं यह हमने सारे फंदे बुन लिये हैं अब यहां से फिर से बुनना स्टार्ट करेंगे फिर से हम एक फंदा बढ़ाएंगे यलो धागे से इस तरह से घुमाते होँ ये लाएंगे पर और ये फंदा हमने पुन लिआ है एक फंदा बठाया, दौ फंदे हो गए, तीन हो गे, चार, पाउर पाँच इस बार हम रेड कलर का ये वाला फंदा हम यलो से पुन लेते हैं यह हमने बुन लिया है अब यहां से हम रेड फंदे रेड धागे से बुनेंगे यह हमने रेड फंदे बुन लिये इस बार ब्लैक यह वाला फंदा हम रेड बना लेते हैं अब यहां से हम ब्लैक धागे से बुनेंगे और इस बार इस साइड हम ये दो फंदे बीना बुने छोड़ देंगे यहीं से हम सलाई को पलट लेते हैं दागे को आगे की तरफ करेंगे और इस साइड से हर बार की तरह जिस कलर के फंदे हैं उसी दागे से हम बुन लेते हैं इसी तरह से हम एक बार और बुन लेंगे तो हमने इसे यहां तक बुन लिया है और इस साइड यह हमने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो दो-दो फंदे हमने नो बार छोड़ दिये हैं और एक फंदा ब्लाइक कलर का यहां पर हमारे पास बच गया है और इस साइड हमने नो फंदे बढ़ा लिये हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो नो फंदे हमने यहां पर बढ़ा लिये हैं और यहां पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, ग्यारा फंदे हमारे पास यहां पर बच गये हैं, इस तरह से यह हमने डोर्मेट की आधी कली बनाकर तयार कर ली है, अब यहां से यह सारे फंदे हम यलो धागे से ही बुन लेते हैं, रैड, ब्लैक और यलो सभी फंदे हम यलो धागे से बुन लेंगे, तो यहां तक हमने यह सारे फंदे बुन लें हैं, अब इस साइड से भी हम यह सारे फंदे यलो धागे से बुन लेते हैं सीधे सीधे ही, यहां तक हमने यह सारे फंदे बुन लें हैं अब इस से आगे की हम आधिकली बना कर तयार करेंगे, तो यहां पर हमारे पास यलो धागे से पूरे फंदे बुनने इस से पहले जैसे फंदे थे उसी तरह से हम यहां से फिर से बुन लेते हैं तो यहां पर यलो कलर के हमारे पास आठ फंदे थे तो यहां से यलो धागे से हम बुन लेते हैं आठ फंदे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ अब यहां से हम रेड धागे से बुनेंगे अब यहां से हम एक फंदा ब्लैक से बुनेंगे और यहीं से सलाई को पलट लेते हैं धागे को हम दोनों सलाई की पीछ से आगे की तरफ कर लेंगे और अब इस साइड से जिस कलर के फंदे हैं उसी दागे से बुन लेते हैं अब यहां से बुन लेते हैं यहां पर जिस तरह से थे एक फंदा फिर रैड और फिर यलो फंदे तो यहां पर जिस तरह से फंदे थे उसी तरह से हमारे पास वापस आ गए हैं तो अब यहां से हमें एक फंदा घटाना है तो दो फंदे हम एक साथ बुनेंगे जिससे कि एक फंदा घट जाएगा दो का एक हमने कर लिया है अब यहां से यलो फंदे हम यलो धागे से बुनेंगे और इस बार यलो कलर का यह एक फंदा हम रेड धागे से बुनेंगे और रेड फंदे हम रेड धागे से बुनेलेते हैं तो पहले हम हर बार इक एक फंदा रेड हम यलो बना रहेते हैं अब रेड बनाएंगे अब है ए मैं कि ए मैं पहले हम वाले पन्रेंट से बनाएंगे से पहले हम हर बार से फॉन लेते हैं और इस ऐसे यह दो फॉने हम बुन लेते हैं तो इस साइड से हम हर बार दो-दो फंदे बुनते जाएंगे इसे सलाई को पलट लेते हैं दागे को आगे की तरफ कर लेते हैं और अब इस साइड से जिस कलर के फंदे हैं उससे दागे से हम बुन लेते हैं अब यहां से हम फिर से बुना स्टार्ट करेंगे फिर से हम एक बंदा घटाएंगे यह एक बंदा हमने फिर से घटा लिया है यह दो हमने बुन लिये ये तीन और ये चार और इस बार यलो ये बंदा हम रेड से बना लेते हैं अब यहां से हम रेड फन देख रेड से ही बनाएंगे और इस बार रेड ये फनदा हम ब्लैक से बना लेते हैं अब यहां से ब्लैक फनदे ब्लैक धागे से बनेंगे और इस बार ये दो फनदे हम बुन लेंगे पहले हमने दो दो फनदे छोड़ते हुई इस आधिकली बनाई थी और अब हम हर बार दो दो फनदे इस साइड से बुनते जाएंगे इसे सलाई को पलट लेते हैं और इस साइड से जिस कलर के फंदे हैं उसी दागे से हम बुन लेते हैं यह हमने सारे फंदे बुन लिये हैं अब हमारे पास यहां पर सलाई में फिर से यलो कलर से चार फंदे आ गए हैं तो यहां पर हमने यलो कलर जब हमने डाला था तो चार फंदे हमने बना कर यह यलो कलर से हमने यह डिजाइन कम्प्लीट करी है तो फिर से हमारे पास चार फंदे आ गए हैं यहां पर यलो दागे से अब यहां से हम रैड कलर अटेच करेंगे एक फंदा घटाएंगे हम दो फंदे एक साथ बुनेंगे येलो धागे के रेड धागे से और अब यहां से ये सारे फंदे हम रेड से बनाएंगे और ये रेड फंदे भी हम रेड धागे से ही बना लेते हैं देखिए येलो धागे से इस तरह से ये डिजाइन हमने बना कर त और इस बार ये वाला रेड फंदा हम ब्लैक से बना लेते हैं और अब यहां से ब्लैक फंदे हम ब्लैक धागे से बनाएंगे और इस बार ये दो फंदे हम बुन लेते हैं यह से सलाई को पलट लेते हैं धागे को आगे की तरफ कर लेते हैं और जिस चलर को फंदे हैं, उसे बढागे से बुन लेंगे। सबिख़ें तक हम यहां पर बनना ली है। पदेख़ों के वाहना प्तकलर में वाहन हैं,अफन कलर फलमे पड़ाइंगे। सारे फंदे बुन लिए हैं तो ये हमने डोरमेट की एक कली हमने बना कर तयार कर ली है और आप देख सकते हैं इसके बीच में हमने रैड और यलो धागे से पतंग वाली डिजाइन बना ली है और यहाँ पर सलाई में हमारे पास फिर से 28 फंदे ब्लैक धागे से और एक फंदा हमारे पास रैड धागे से आ गया है स्टार्टिंग में जब हमने ये कली बनाना स्टार्ट कर रहा था तो हमने 28 फंदे ब्लैक धागे से और एक फंदा हमने रैड धागे से लेकर ये वाली कली हमने बना कर complete करी है तो इसी तरह से अब यहां से हम दूसरी कली बना लेंगे और सारी कली हैं इसी तरह से बना कर तयार करके यह circle हम complete करेंगे और पूरा बनने के बाद में यहां से सलाई में से फंदे उतार कर सिलाई लगा कर इसे बंद कर लेंगे जिसमें कि हमारा ये Dormeid पूरा बन कर तयार हो जाएगा और इसी तरह से हम हर कली में ये पतंग वाली डिजाइन बना कर तयार कर लेंगे और पूरा बनने की बार में ये Dormeid बहुत ही सुन्दर लगेगा इस तरह से आप भी ये डॉर्मेट डिसाइन बहुती आसानी से पना कर त्यार कर सकते हैं डॉर्मेट से डिलेटेड अगर आपके कोई वी क्यूशन्स और डाउट्स हों तो आप हमें कमेंट बोक्स में लिखकर बता सकते हैं वीडियो चाल लगा हो तो लाइक और शेर जरूर कीजेगा इसी तरह कि और ने वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजेगा